दिवाली भारत का प्रमुख और सबसे प्रिय त्योहार है, जिसे अंधकार पर प्रकाश की विजय के रूप में मनाया जाता है। इस दिन का महत्व केवल धार्मिक नहीं, बल्कि सांस्कृतिक और सामाजिक दृष्टि से भी अत्यधिक है। पारंपरिक रूप से इस पर्व को पटाखों और आतिशबाजी के साथ मनाया जाता रहा है, लेकिन बढ़ते प्रदूषण, पर्यावरण की चिंता और स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए बिना पटाखों के दिवाली मनाने का विचार तेजी से प्रचलित हो रहा है। आइए जानते हैं कि बिना पटाखों के दिवाली को किस प्रकार मनाया जा सकता है। एक, दियो और रंगोली से सजावट करें। दियों का प्रचलन दीपावली के पर्व का अभिन्न हिस्सा है। घर के हर कोने को मिट्टी के दियों से सजाकर दिवाली की शोभा को बढ़ाया जा सकता है। दिए पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाते और इनका प्राकृतिक सौंदर्य अलग ही अनुभव कराता है। इसके साथ ही रंगोली बनाकर घर की सजावट की जा सकती है, जिससे त्योहारी माहौल में सुंदरता और शांति बनी रहती है। दो, इको फ्रेंडली सजावट अपनाएँ। प्लास्टिक की सजावट की चीज़ों के स्थान पर पर्यावरण अनुकूल सजावटी वस्तुएँ जैसे कागज़ के फूल, मिट्टी के दिए और लकड़ी की सामग्री का उपयोग करें। इससे घर की सुंदरता में चार चाँद लगेंगे और प्लास्टिक जैसे प्रदूषकों से बचा जा सकेगा। तीन, घर पर मीठे और पकवान बनाएँ। दिवाली पर तरह तरह के स्वादिष्ट पकवान और मिठाइयाँ बनाने का रिवाज है। बाजार से मिठाई खरीदने के बजाय घर पर ही शुद्ध और स्वास्थ्यवर्धक मिठाइयाँ बनाकर परिवार के साथ खुशियाँ बांटी जा सकती हैं। इससे त्योहार का आनंद दोगुना होता है और परिवार के साथ समय बिताने का अवसर भी मिलता है। चार, प्रकृति की रक्षा हेतु वृक्षारोपण करें। दिवाली पर पेड़ पौधे लगाने का संकल्प लेकर हम अपने पर्यावरण के प्रति कृतज्ञता प्रकट कर सकते हैं। एक पेड़ लगाने का विचार न केवल पर्यावरण संरक्षण में सहायक है, बल्कि यह एक शुभ और स्थायी उपहार भी साबित होता है। पाँच, बुजुर्गों और गरीबों की मदद करें। दिवाली का असली उद्देश्य खुशियों को बांटना है। ऐसे में गरीबों को भोजन, कपड़े और ज़रूरी चीज़ें देकर इस त्योहार को और भी सार्थक बनाया जा सकता है। यह न केवल दूसरों के जीवन में खुशी लाता है, बल्कि हमें आत्मिक संतोष और प्रसन्नता भी देता है। छह, परिवार के साथ समय बिताएँ। व्यस्त जीवन शैली में परिवार के साथ समय बिताना कम हो गया है। दिवाली का यह अवसर हमें अपने प्रियजनों के साथ समय बिताने और अपने रिश्तों को मजबूत करने का अवसर देता है। पारिवारिक खेल, कहानियाँ और सांस्कृतिक कार्यक्रम जैसे गतिविधियाँ मन को खुशी देती हैं और पटाखों की कमी को महसूस नहीं होने देती। सात, दीप जलाने का महत्व समझें। दिवाली को प्रकाश पर्व इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यह अंधकार को मिटाने का प्रतीक है। हमें ये समझना चाहिए कि असली दीपावली बाहरी प्रदूषण फैलाने से नहीं, बल्कि अपने अंतर्मन के अंधकार को मिटाकर मनाई जानी चाहिए। ज्ञान का दीप जलाना, अपने मन को अच्छाई से भरना ही इस पर्व का असली उद्देश्य है। आठ, लाइटिंग और कैंडल्स से सजावट करें। दीपों के साथ साथ लाइटिंग और मोमबत्तियों का उपयोग करके घर को सजाया जा सकता है।
ये बिजली की कम खपत करती हैं और रात के समय घर को चमकदार और खूबसूरत बनाती हैं। इससे बिना पटाखों के भी दीपावली की रोशनी का आनंद लिया जा सकता है। नौ, सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन करें। परिवार या समाज में सांस्कृतिक कार्यक्रम जैसे नृत्य, संगीत, नाटक और कहानी सुनाने का आयोजन किया जा सकता है। इससे बच्चों और बड़ों को भारतीय संस्कृति की जानकारी मिलती है और सभी का मनोरंजन भी होता है। दस, पुरानी चीज़ों को रिसाइकल करके सजावट बनाएँ। घर की पुरानी चीज़ों को रिसाइकल करके सुंदर सजावट की चीज़ें बनाई जा सकती हैं, जैसे कांच की बोतलें, पुराने कपड़े और कागज़। इससे पर्यावरण की रक्षा होती है और नए अंदाज में दिवाली मनाने का अवसर मिलता है। बिना पटाखों के दिवाली मनाना न केवल संभव है, बल्कि यह हमारे पर्यावरण, स्वास्थ्य और समाज के लिए भी लाभकारी है। दियों का प्रकाश, रंगोली की सजावट, घर का बना भोजन और अपनों के साथ बिताया गया समय दिवाली को संपूर्ण बनाते हैं। पटाखों के बिना भी दिवाली उतनी ही सुंदर और हर्षोल्लास से भरी हो सकती है, बस जरूरत है अपने दृष्टिकोण को बदलने और असली उत्सव की भावना को समझने की। इस प्रकार बिना पटाखों के दिवाली मनाकर हम न केवल पर्यावरण की रक्षा कर सकते हैं, बल्कि इस पर्व को उसकी सही भावना के साथ मना सकते हैं।